नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज का वीडियो का विषय है 50% DA डीआर का basic pay या बेसिक पेंशन में मर्ज होना। जी हां, आपको आगे वित्त मंत्रालय का लेटर दिखाऊंगा, वित्त मंत्रालय का आदेश दिखाऊंगा, जिस आदेश का बेस पर 50% DA डीआर मर्ज हुआ था। जी हां, साथ ही साथ आपको पांचवें Pay Commission का रिकमेंडेशन भी दिखाऊंगा, जिसमें DA डीआर को मर्ज करने के बारे में किस तरीके से लिखा गया था और अभी फिलहाल सरकार Aykroyd फॉर्मूले को सातवें Pay Commission के रिकमेंडेशन को क्यों नहीं मान रही है, उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों, सारे डॉक्यूमेंट्स और एविडेंस के आधार पर। तो इससे पहले कि इस विषय पर आगे बढ़े दोस्तों, मेरा आप सबसे आग्रह है, अगर SainikPathshala चैनल में आप पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इसका हिस्सा बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सबसे पहले जैसे आप हेडिंग देख पा रहे हैं, 50% DA मर्ज होगा या नहीं, इसी के बारे में डॉक्यूमेंट्स के आधार पर बात करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, 5th CPC में 1 अप्रैल 2004 से जब मर्ज हुआ 50% DA बेसिक में, तो अब Aykroyd formula क्यों नहीं? जी हां, पांचवा Pay Commission का रिकमेंडेशन और उस रिकमेंडेशन के आधार पर 2004 में basic pay या बेसिक पेंशन में DA डीआर का मर्ज होना क्या है, जो हो चुका है, जो दिया जा चुका है। लेकिन अब सातवां Pay Commission का रिकमेंडेशन बोलता है Aykroyd formula लागू करो, 10 साल का इंतजार ना करो। लेकिन बावजूद इसके Aykroyd फॉर्मूले को क्यों लागू नहीं किया जा रहा है, या तो फिर सरकार की तरफ से क्यों स्पष्टीकरण नहीं किया जा रहा है कि Aykroyd फॉर्मूले को सरकार लागू करेगी या नहीं लागू करेगी? क्योंकि हाल ही में इसी विषय के ऊपर संसद में जो सवाल हुआ था उसमें मंत्री जी ने क्या जवाब दिया है। अगला पॉइंट, मंत्री जी का संसद में जवाब समझे। जी हां, हाल ही में 6 फरवरी को सरकार से जो आठवां Pay Commission से जुड़ा हुआ सवाल पूछा गया था, वहां पर Aykroyd फॉर्मूले के बारे में भी सवाल हुआ था। उस सवाल का जवाब सरकार की तरफ से क्या आया था उसको देखते हैं पहले। दोस्तों, सरकार से जब हाल में आठवें Pay Commission और सातवें Pay Commission का रिकमेंडेशन के हिसाब से DA डीआर मर्ज के ऊपर जब सवाल किया गया था तो सरकार की तरफ से यह जवाब दिया गया था। आप जैसे देख रहे हैं यहां पर जवाब में जो वित्त राज्य मंत्री हैं उन्होंने क्या जवाब दिया था, उन्होंने कहा था दोस्तों कि सातवें Pay Commission में जो रिकमेंडेशन है, Aykroyd formula का जो रिकमेंडेशन है, उस पर क्या उनका जवाब था कि सातवें वेतन आयोग के आधार पर वेतन और भत्तों में संशोधन के अनुमोदन देते समय केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस मामले पर विचार नहीं किया। यानी कि Aykroyd formula, आगे मैं Aykroyd formula क्या है वो भी बताऊंगा कि Aykroyd फॉर्मूले को लागू करने को लेकर के मंत्रिमंडल ने अपना विचार नहीं किया, उस समय की बात है। आगे ये आठवें Pay Commission के ऊपर कोई भी प्रस्ताव अभी विचाराधीन नहीं है, ऐसी जानकारी दी थी दोस्तों। तो दोस्तों सरकार का जवाब यह था कि मंत्रिमंडल ने उसके ऊपर विचार नहीं किया था, जबकि पांचवें pay commission के रिकमेंडेशन के आधार पर 50% मर्ज हो गया 2004 में। लेकिन अब इस समय में सरकार जो है इस तरीके की बात कर रही है कि मंत्रिमंडल ने उसके ऊपर विचार नहीं किया था। आगे बात करते हैं और डॉक्यूमेंट्स देखते हैं क्या है सातवें CPC का पैरा नंबर 1.22 में और क्या होता है Aykroyd formula. चलिए सबसे पहले मैं आपको पैराग्राफ नंबर 1.22 यानी कि सातवां Pay Commission के पैराग्राफ में क्या लिखा हुआ है उसको दिखाऊंगा, फिर आगे आपको पांचवें Pay Commission का वो रिकमेंडेशन भी दिखाऊंगा जिसमें लिखे होने की वजह से 2004 में DA का 50% बेसिक में मर्ज कर दिया गया। सबसे पहले सातवें Pay Commission का रिकमेंडेशन देखते हैं। अब दोस्तों सातवें Pay Commission का ये वो हिस्सा है जहां पर संसद में पूछे गए सवाल का रिलेशन है, उसका नाता है। अब इस हिस्से में क्लियरली जो Pay Commission है उसने ये रिकमेंडेशन किया था कि लंबा 10 साल का इंतजार ना किया जाए पेमेंट या पेंशन के रिवीजन में, और Aykroyd फॉर्मूले को लागू करके पेमेंट और पेंशन को महंगाई के दरों के हिसाब से बढ़ोतरी दे दिया जाए। ये रिकमेंडेशन था सातवें Pay Commission में। तो आपने देखा दोस्तों सातवें Pay Commission का रिकमेंडेशन का 1.22 नंबर पैराग्राफ में ये लिखा हुआ है। दो चीजें महत्वपूर्ण है इसमें, एक है Aykroyd formula और दूसरा है 10 साल का इंतजार ना किया जाए। बेहद महत्वपूर्ण बातें हैं दोनों। तो अब आपको समझाता हूं Aykroyd formula क्या होता है। Aykroyd formula ऐसा फार्मूला होता है दोस्तों जिसमें महंगाई के जो आंकड़े हैं, यानी कि जो महंगाई के जो चीजों के जो दर, जो दाम बढ़ रहे हैं उनके आंकड़े और जो कर्मचारियों का जो परफॉर्मेंस है उनके बेस पर रिवीजन किया जाए, और सबसे महत्वपूर्ण चीज कि 10 साल का इंतजार ना किया जाए, जबकि अब 10 साल तो होने ही वाले हैं। चलिए अगला पॉइंट समझते हैं दोस्तों। वित्त मंत्रालय का 50% DA मर्ज करने का आदेश देखें और Pay Commission के रिकमेंडेशन को समझे। जी हां, चलिए मैं आज आपको वित्त मंत्रालय का वो आदेश दिखाता हूं जिस आदेश के बेस पर 50% DA को मर्ज कर दिया गया था। उसके बाद आपको मैं पांचवें Pay Commission का रिकमेंडेशन भी दिखाऊंगा, जिससे आप ये समझ पाएंगे कि रिकमेंडेशन में ऐसा क्या लिखा हुआ था जिस वजह से DA मर्ज हो गया basic pay या बेसिक पेंशन में, उसको समझते हैं। दोस्तों भारत सरकार के वित्त मंत्रालय का ये वो लेटर है जिस लेटर के तहत 50% DA को बेसिक में मर्ज किया गया था और ये 1 मार्च 2004 का लेटर है, जैसे आप देख पा रहे हैं। इस लेटर का जैसे आप सब्जेक्ट देख पा रहे हैं, merger of 50% dearness allowance, dearness relief with basic pay, basic pension to central government employees and pensioners with effect from 1 अप्रैल 2004, यानी कि 1 अप्रैल 2004 से dearness allowance और dearness पेमेंट को 50% को basic pay या बेसिक पेंशन में मर्ज किया जाता है। ये वही आदेश है। अब इस आदेश में दोस्तों पांचवें Pay Commission का जो एक पैराग्राफ का जिक्र है 105.11, यानी कि इस पैराग्राफ के तहत पांचवें Pay Commission के इस रिकमेंडेशन के तहत 50% डीएडीआर को मर्ज किया जा रहा है। तो आपने देखा कि सातवें Pay Commission में भी रिकमेंडेशन किया गया है 1.22 नंबर पैराग्राफ में। अब चलिए मैं आपको पांचवा Pay Commission में दिखाऊंगा कि 105.11 नंबर जो पैराग्राफ है उसमें रिकमेंडेशन क्या हुआ था, जिसको सरकार ने आगे जाके 1 मार्च 2004 को लागू कर दिया और 50% डीएडीआर को मर्ज कर दिया basic pay या बेसिक पेंशन में। तो उसको समझने के लिए दोस्तों आपको Pay Commission का रिपोर्ट देखना पड़ेगा, पांचवें Pay Commission का। चलिए मैं आपको पांचवें Pay Commission का रिपोर्ट दिखा के समझाता हूं। दोस्तों पांचवें Pay Commission का रिपोर्ट का 105.11 ये पैराग्राफ है और जो रिकमेंडेशन की जो लाइन है वो नीचे वाले पेज में है, जो मैं आपको दिखाता हूं। ये वाला है, ये वाला जो पोर्शन है ये रिकमेंडेशन की लाइन है। अब यहां पर पांचवें Pay Commission में क्या रिकमेंड हुआ था जिसको लागू कर दिया गया है, यहां पर देखिए, वो recommend that DA should be converted into dearness pay each time the CPI increases by 50% over the base index used by the last pay commission. Such DA should be termed as dearness pay and be counted for all purposes including retirement benefits. यानी कि 50% जैसे ही हो जाता है उसको मर्ज कर दिया जाए और उसको जैसे ही सारे रिटायरमेंट बेनिफिट वगैरह के लिए भी काउंट किया जाए, यानी कि उसको basic pay या बेसिक पेंशन के तौर पर लिया जाए। यानी कि रिकमेंडेशन क्लियर है, 50% जैसे पहुंचता है उसको मर्ज किया जाए, ऐसा इस रिकमेंडेशन में लिखा हुआ है। तो आप सबने देखा दोस्तों, पांचवें Pay Commission के रिकमेंडेशन के बेस पर डीएडीआर 2004 में मर्ज हो गया। तो सातवें Pay Commission के रिकमेंडेशन के बेस पर क्यों नहीं Aykroyd formula लागू हो सकता है? बिल्कुल लागू हो सकता है। अगला पॉइंट समझते हैं दोस्तों, जब 5th CPC के रिकमेंडेशन को लागू किया गया तो सातवें CPC का Aykroyd formula लागू ना करने या 10 साल का इंतजार क्यों? दोस्तों जैसे सरकार का आपने जवाब देखा कि उसमें मंत्रिमंडल ने कोई विचार नहीं किया था, यानी कि सातवें Pay Commission का जो रिकमेंडेशन है उसको लागू करने को लेकर सरकार का यह गोलमोल रवैया है कि सरकार लागू करेंगे या नहीं करेंगे, एक तरफ से नहीं करेंगे वाला जवाब है। लेकिन जब इसी तरीके का रिकमेंडेशन पांचवें Pay Commission में किया गया था, 50% मर्ज को लेकर के मर्ज हो गया, तो इसी तरीके का रिकमेंडेशन जब सातवें Pay Commission में किया गया है कि Aykroyd फॉर्मूले को लागू किया जाना चाहिए, 10 साल का इंतजार नहीं किया जाना चाहिए, तो Aykroyd formula क्यों लागू नहीं हो रहा है और 10 साल का इंतजार क्यों किया जा रहा है? अब यहां पर बहुत सारों का यह सवाल होगा कि 50% तो अब हुआ ही नहीं है डीएडीआर। आगे मैं बहुत महत्वपूर्ण बात जो आपको सोचने पर विवश करेगा उसको समझाता हूं। सबसे पहले आप समझिए दोस्तों, 1 जनवरी 2006 में हमारा डीएडीआर 0% से शुरू किया गया था जब छठा Pay Commission लागू किया गया था, और वो डीएडीआर जाकर के दोस्तों 31 दिसंबर 2015 में कितना हुआ था? वो हुआ था 119%।
जीरो परसेंट से बढ़ करके 119 परसेंट हुआ था। इस बात को सोचिएगा, गौर कीजिएगा और आगे आप समझिए। अब 1 जनवरी 2016 में भी जब सातवां Pay Commission लागू किया गया तो DA डीआर को जीरो परसेंट से शुरू किया गया और आगे अब जो 10 साल पूरे होंगे दोस्तों वो होंगे 31/12/2025 को, तो हमारा DA डीआर कितना होगा आप सोच के देखिए। आज के डेट में हमारा DA डीआर 46 परसेंट है, या तो मान लीजिए जनवरी 2024 से 50 परसेंट है। आगे और कितनी बढ़ोतरियां, जुलाई 2024, जनवरी 2025 और जुलाई 2025, यानी कि तीन बढ़ोतरियां बचती हैं जिसमें ज्यादा से ज्यादा चार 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 परसेंट की बढ़ोतरी होगी। और आज के डेट में अगर हम 50 परसेंट मान लें तो चार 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 यानी कि 12 परसेंट की बढ़ोतरी और 12 परसेंट यानी कि 62 परसेंट। ये अगर 62 परसेंट हो जाता है मान लीजिए दिसंबर 2025 तक, तो ये बढ़ोतरी कहां थी और ये बढ़ोतरी कहां है? क्या महंगाई इतना कम हो गया है? 2006 से लेकर के 2025 तक का अगर हम हिसाब किताब करें तो पहले के 10 साल में क्या डबल महंगाई थी, जो अभी महंगाई जो है इतना कम हो गया है? तो कहीं ना कहीं इन सारे सवालों का जवाब सरकार अपने कामों से दे सकती है, Aykroyd फॉर्मूले को लागू करके दे सकती है, आठवें Pay Commission को संगठित करके दे सकती है। 10 साल होने वाला है, अभी भी जब सवाल पूछा जाता है तो ऐसा कोई भी विचाराधीन नहीं है, बस ये जवाब दिया जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों के साथ आया था। आगे और कोई जानकारी आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।